कि मैंने कोई बयान गलत दिया है तो मैंने वही बयान दिया है जो गौतम बुद्ध ने कहा है, ज्योतिबा राव फूले सावित्रीबाई फूले ने कहा है, कबीर दास ने कहा है, संत रविदास ने कहा है, ललई सिंह यादव ने मतलब कि सच्ची रामायण में जो वर्णन किया है कि इन लोगों का कहीं कोई शिलालेख और इतिहास नहीं मिलता है। शिलालेख कहीं भी मिलता है पत्थर पर लिखा हुआ तो गौतम बुद्ध और सम्राट का ही मतलब कि और मुगल साम्राज्य का ये सब मतलब कि मिलता है जो इतिहास में है। तो जिसका इतिहास ही नहीं है वो तो काल्पनिक ही हो सकता है ना। मतलब मनु से ही पूरे विश्व का उत्पत्ति हुआ है। अगर मनु से विश्व का उत्पत्ति हुआ है तो मनु को पूरा विश्व क्यों नहीं मानता है? ये भारत में ही क्यों है?
कि इस समय हमारे साथ मौजूद हैं rohtas जिले के डेहरी विधानसभा क्षेत्र से आरजेडी के विधायक fateh bahadur singh जी। इनसे हम बातचीत करेंगे, चूंकि अभी हाल फिलहाल के दिनों में बात करें तो पिछले एक दो दिनों से लगातार ये चर्चा का विषय बना हुए हैं और इसके पीछे का कारण ये है कि इनके द्वारा दुर्गा पूजा पे और माँ दुर्गा पे कुछ स्टेटमेंट दिया गया है, जिसको लेकर लगातार जो है इसकी चर्चा चारों तरफ हो रही है। सिर्फ जिला में नहीं बल्कि पूरे प्रदेश स्तर पर बात करें तो सब लोग चर्चा कर रहे हैं। साथ ही साथ जो विपक्षी पार्टियां हैं यानी कि बीजेपी के गिरिराज सिंह भी इस पर पलटवार किए हैं और तमाम प्रकार की बातें हो रही हैं। इसी मुद्दे पर डायरेक्ट हम माननीय से बात करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर किस आधार पर इन्होंने ऐसा स्टेटमेंट दे दिया। सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है सर।
धन्यवाद।
मेरा पहला सवाल सीधा सवाल आपसे रहेगा कि आपने माँ दुर्गा को लेकर स्टेटमेंट दिया था और साथ ही साथ ये भी कहा था कि महिषासुर का वध नहीं किया गया था बल्कि हत्या किया गया था और माँ दुर्गा को काल्पनिक आपके द्वारा बताया गया था, तो किस आधार पर आपने यह स्टेटमेंट दे दिया?
जलते घर को देखने वालों, फूस का छप्पर आपका भी है, आपके पीछे तेज हवा है, आगे मुकद्दर आपका भी है। उसके कत्ल पर मैं चुप था, मेरा नंबर अब आया, मेरे कत्ल पर तुम चुप हो, अगला नंबर आपका है। मैं स्टेटमेंट जो आधार पर दिया हूँ, आप दुर्गा सप्तशती जो बुक है, जो गीता प्रेस गोरखपुर से प्रकाशित हुआ है, उस बुक के आठवां अध्याय में पेज नंबर 135 में वर्णित है, मौर्य वंश का भी उसमें नाम वर्णित है और मौर्य वंश को भी दुर्गा ने ललकारा है युद्ध के लिए। तो मैं ये मैं फिर एक सवाल कर रहा हूँ उन मनुवादियों से जो मतलब इस तरह का बात करते हैं कि जब आपके पुस्तक में मौर्य वंश का जिक्र है और मौर्य वंश को दुर्गा ने ललकारा है युद्ध के लिए, तो पहले दुर्गा की पहले सम्राट अशोक।
चूँकि जब आप एक तरफ कहते हैं कि देवी देवताओं लाखों वर्ष पूर्व इनका अवतार हुआ था, जन्म नहीं उनके अनुसार कहा अवतार हुआ था, तो जब लाखों वर्ष पूर्व अवतार हुआ था तो उस समय क्या मौर्य वंश था कि मौर्य वंश का जिक्र हुआ है उसमें? इसी तथ्यों पर मैंने कहा है, और सारा बहुत तथ्य है, अगर वो लोग चर्चा कराना चाहेंगे तो मैं चर्चा करने के लिए तैयार हूँ इस विषय पर कि काल्पनिक है। आप यही समझ लीजिए, जो आज मैंने दो दिन से देख रहा है डिबेट पर, पूरा मतलब कि नारी के लिए समान उमरा हुआ है इन लोगों को, जिन लोगों ने कभी नारी को समान के नज़र से देखा ही नहीं। मनुस्मृति शुरू से अंत तक पढ़ लीजिए, उसमें नारी का अपमान ही अपमान है। और खास करके तो रामचरितमानस में भी लिखा हुआ है, तुलसीदास ने भी कहा है कि नारी नरक का द्वार है। एक एक इन लोगों के दिल में नारी के लिए समान कहाँ से उत्पन्न हो गया? उतना ही नहीं, मनुस्मृति के अनुसार भारत की ओबीसी एससी एसटी के बेटा बेटी का जो शादी होता था, उस कन्या को ये लोग शुद्धिकरण प्रथा बनाया था और ब्राह्मण के घर में तीन दिन वो कन्या को पहले शादी के बाद रखता था, उसके बाद जो है ससुराल में भेजने का काम करता था।
मतलब आप जो है अपने स्टेटमेंट से आप पीछे नहीं हटेंगे, आपने जो दिया है आपका कहना है कि आपने सही दिया है।
मैं मेरा तार्किक प्रश्न है, अगर कोई किसी अगर किसी को लगता है कि मैंने कोई बयान गलत दिया है तो मैंने वही बयान दिया है जो गौतम बुद्ध ने कहा है, ज्योतिबा राव फूले सावित्रीबाई फूले ने कहा है, कबीर दास ने कहा है, संत रविदास ने कहा है, ललई सिंह यादव ने मतलब कि सच्ची रामायण में जो वर्णन किया है, और जो बाबा भीमराव अंबेडकर ने कहा है, मैंने अपने पूर्वजों के बातों को ही दोहराने का काम किया है।
क्या सबने कहा है कि माँ दुर्गा काल्पनिक है?
अरे गौतम बुद्ध ने कहा था कि कोई देवती देवी देवता ईश्वर है ही नहीं, तो उसमें कोई ये अलग से तो नहीं है। और काल्पनिक का दर्शाता भी है कि इन लोगों का कहीं कोई शिलालेख और इतिहास नहीं मिलता है। शिलालेख कहीं भी मिलता है पत्थर पर लिखा हुआ तो गौतम बुद्ध और सम्राट का ही मतलब कि और मुगल साम्राज्य का ये सब मतलब कि मिलता है जो इतिहास में है। तो जिसका इतिहास ही नहीं है वो तो काल्पनिक ही हो सकता है ना। इतना ही नहीं, इन लोगों का केवल इतिहास जो मिलता है ग्रंथों में मिलता है, जो ग्रंथ लिखा हुआ है। तो ग्रंथ तो कागज पर ही लिखा हुआ है, तो कागज का आविष्कार कब हुआ?
जब कागज का आविष्कार हुआ उसके बाद ही तो ग्रंथ लिखा गया ना। कहीं शिलालेख तो मतलब मिलता नहीं है। आप जहाँ जो जो इतिहास है इतिहास मिलेगा, लेकिन कहीं भी जो है इतिहास मतलब खुदाई में ये सब आडंबर जो है नहीं मिला है। और गौतम बुद्ध ने भी तो आडंबर के खिलाफ जो है अपना चलाया था। और बाबा भीमराव अंबेडकर ने तो स्पष्ट कहा था भाई कि जिस धर्म में ऊंच नीच भेदभाव छुआछूत है वो धर्म हमारे लिए सही नहीं है। एक तरफ आप कहते हैं कि हम हिंदू हैं, देवी दुर्गा हमारी माँ है, तो बताने का काम करेंगे कि देवी देवताओं ने मनुष्य बनाया और मनुष्यों में ऊंच बनाया, नीच बनाया, भेदभाव बनाया, छुआछूत बनाया। ये भी ग्रंथ में लिखा हुआ है कि ये सब भगवान का ही बनाया हुआ है। ये संभव है, अपना भी सोचन शक्ति है। इसलिए पहले लिखा गया कि हमारे पूर्वजों को पढ़ने लिखने से मना कर दिया गया था। जो लिखेंगे ये लोग मतलब कि मान लेंगे, जो पढ़ाएंगे पढ़ लेंगे। तो ये संभव है, इन्हीं लोगों के ग्रंथ में लिखा हुआ है कि हमें ईश्वरीय ईश्वर का वरदान है। ईश्वर ने हमें मतलब कहा है कि ब्राह्मण सबसे सर्वोपरि है, ब्राह्मण और क्षत्रिय जो है उसके बाद है, क्षत्रिय ब्राह्मण का रक्षा करेगा। और वैश्य, वैश्य ये जो हमारे यहाँ जो वैश्य, ये सब जो वैश्य जो हैं, तेली हैं, हलवाई हैं, कलवार हैं, कानू हैं, सोनी हैं, सोनार हैं, ये वैश्य कैटेगरी में नहीं आते हैं। ओबीसी एससी एसटी के लोगों को इन लोगों ने, इन लोगों ने मतलब कि तीसरा वर्ण में रखा, मतलब कि शूद्र में। ये बड़े बड़े जो पूंजीपति जो हैं उनके लिए वैश्य का प्रयोग मनुस्मृति में हुआ है, क्योंकि मनुस्मृति में स्पष्ट जाति भी खोला गया है, समझ गए, तेली कलवार ये सब। और ये लोग ये भी बोलते थे, अभी तो हम लोगों के होश में बोलते थे कि तेली का मुंह देखने से जतरा खराब हो जाता है। आप मनुस्मृति को पढ़िए, मनुस्मृति लिखने वाले लोग कहते हैं, उसमें लिखा हुआ है कि सारे मनु के संतान हैं, मतलब मनु से ही पूरे विश्व का उत्पत्ति हुआ है। अगर मनु से विश्व का उत्पत्ति हुआ है तो मनु को पूरा विश्व क्यों नहीं मानता है? ये भारत में ही क्यों है? चलिए मैंने ये भी मान लिया कि अब भारत को ही पूरा विश्व समझते होंगे। काम कर,
अच्छा, एक अंतिम सवाल कि सोशल मीडिया पर बहुत लोग प्रतिक्रिया दे रहे हैं कि जितना स्टेटमेंट आपने हिंदू देवी देवता पर दिया, हिंदू हिंदू लोगों पर दिया है, यही स्टेटमेंट अगर आप दूसरे धर्म के खिलाफ में दिए होते तो अब तक आपको कुछ और कर दिया जा चुका होता।
अरे भाई आप समानता ला दो ना। मैं वही तो कह रहा हूँ कि नफरत कौन फैला रहा है? मैं फैला रहा हूँ कि आप फैला रहे हैं? सदन में जो लोकतंत्र का मंदिर है, सदन में एक समुदाय के लिए एक बीजेपी के सांसद ने गाली का प्रयोग किया, इससे भी कोई संवैधानिक हत्या हो सकता है क्या? इससे कोई बड़ा संवैधानिक हत्या हो सकता है? और जब आप समझते हैं कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, तो क्या यहाँ नफरत फैलाना, धर्म जाति का बात करना, ये अपराध है कि नहीं है?
मतलब अंतिम सवाल आपसे बस यही रहेगा कि तेजस्वी यादव के पार्टी के एमएलए जो हैं अपने बात पर अडिग रहने वाले हैं, बात से मुकरने वाले नहीं, जो स्टेटमेंट दिए हैं आपने सीधे तौर पर सही स्टेटमेंट दिया है।
देखिए, मैंने जो भी स्टेटमेंट दिया है, मैंने अपने सूझबूझ से और तार्किक बयान दिया है और मैंने कोई अपना मनगढ़ंत बयान नहीं दिया है। जिस तथ्यों को हमारे पूर्वजों ने रखा है, मनुवाद और मानववाद में जो अंतर दिखाया है, उसी मनुवाद और मानववाद के अंतर को मैंने दर्शाने का प्रयास किया है और अपने बहुजन समाज के लोगों को समझाने का प्रयास किया है कि जो ज्योतिबा राव फूले या सावित्रीबाई फूले ने जो हमें शिक्षा प्राप्त करने का उपदेश दिया है और बाबा भीमराव अंबेडकर ने जो हमें संदेश दिया है, उस रास्ते पर ही चल करके हमारे समाज का विकास हो सकता है, उत्थान हो सकता है, दूसरा कोई रास्ता नहीं है। और आप सभी लोग भी जो आप जो पकड़े हुए हैं ये और जो आप रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, ये किसी देवी देवताओं के आश्रय है या बाबा साहब के संविधान से आपको मिला है, आप खुद समझ सकते हैं।
तो देखिए अभी आप सुन रहे थे डेहरी के आरजेडी विधायक fateh bahadur singh को लगातार इनकी चर्चा हो रही है। इनके द्वारा जो स्टेटमेंट दिया गया था माता दुर्गा को लेकर, महिषासुर को लेकर स्टेटमेंट पर अडिग हैं और उनका सीधे तौर पर कहना है कि जो भी हमने अपना स्टेटमेंट दिया है काफ़ी सूझबूझ और अपने मन से नहीं दिया है, बल्कि जो लिखा गया है हमारे पूर्वजों ने जो लिखा है, गौतम बुद्ध ने जो लिखा है, भीमराव अंबेडकर ने जो लिखा है, उसी को तर्क मानकर, उसी को आधार मानकर इनके द्वारा अपने होश हवास में जो है स्टेटमेंट दिया गया और इस स्टेटमेंट को लेकर पीछे नहीं हटने वाले हैं।